हेलो गाइस वेलकम बैक टो मैं चानल कैसे आप सब आप होब कि आप सब ठीक होंगे तो आज में लेकर आएँ सिंपल पर एफेक्टिव रेमेडी जो कि आपके स्कीन के सारे प्राब्लम को दूर करने में हेल्प करेगी और आपके स्कीन को ग्लोइंग एकने फ्री और एकदम स को स्कीन पर आसानी से बिना सकते हो और आपको कोई भी इसको परैस अगडरे पएक्टिव और यह जो एफेक्टिव बहुते लिजया और सब्सक्राइब हो ही जिससे कि आप आपकेस कीन निला का सबय नला है अर्य स्कीन vital मेंश चानों धोर और आपको कोई भी इसको पैसे वगेरे पे करने की जरूदनी मार्केट से महेंगे महेंगे प्रोड़क लाओ और आप अपनी स्कीन पे आम लगाये तो उसका कुछ साइड इफेक्ट भी होता है पर मैं आज जो दिखाने वाली हूं कोई भी साइड इफेक्ट भी नहीं होगा स्कीन पे आपके और नैचरल है और हर कोई इसको यूज कर सकता है जिससे कि आपकी स्कीन एकदम ग्लोईं और सॉफ्ट बनने में हेल्प करेंगे और आपके दीरे-दीरे से सारे पिग्मेंटेशन हड़ जाएंगे और आपको ये वीक में एक-दो बार अपलाई करना है जि सोभ्य हिट कर लेना मेरी जो भी वीडियो आईगी आपको फर्स्ट नौ्टिफिकेशन मिलेगी तो वीडियो में आगे बढ़ते हैं किससे रेमेडी बनाने वाले वह आपको मैं दिखाते हूं तमाटों से हम रेमेडी बनाने वाल है जीम Тамटों से और टमाठों खाने के लि तो आपके स्किन में ब्राइटनेस जरुर दिखा दिएगी तो यह हम टमैटो हाफ कट कर लिया है मैंने इसको इस तरह से हाफ कट कर लिया इसमें हम डालेंगे शुगर जो की स्क्रब का काम करेंगे और आपके स्किन मास्का भी यह काम करेंगे तो इस तरह से हमको डाल लेना ह है कि आपको चाहिए ताक एक स्ट्राभी शुगर इसके बार qre daar सकते हैं और अबारे स्कीन पे हम कि यह अपलाई करेंगे तो हमको हलके हातों से स्टैशर अपलाई करोरेंगे जिससे की हमारे स्कीन आप दिरे दिरे जैसे जैसे आप लाए करो के वैसे वैसे हमार begitu एकतर हैं देखना चालों आपके आए के नीचे तो डाक सरकल रहते है उसमें भी दूर करने में भी हेल्प करता है तो इससे हम अपलाई कर लेंगे अच्छे से स्क्रॉब कर लेंगे आपको चाहिए तो आप और शुगर एड़ कर सकते हैं जबी से सिर्क्डिकर में यह हमको इस तरह से अपलाई कर लेंगा और नेके या प्लाई phi कर लेंडाई क्यूंकि हमारा छो फेस हम सारे चीफे अपलाय करते हो और नेक को सकिप कर जाते है तो हमारा नेक फिर काला दिखने लगता है दिखने लगता है कोको जो भी प्रोडक्त या जो भी रेमडी हम यूज बिर हम्यूज कर pathway इójा और नेक दो चुशभर तो तो इस से हमारे जो नेक और फेस है वह सेम लगेंगे तो अच्छा लगेब 95-ची स्कीन होती है। तो यहां मैं है अच्छे से अप्लाय कर लिया है। तो आप इसको पांच और गेसे स्कृप करने के बाद हम वाश करेंगे तो फ्रेंड में फेस वाश करके आ गई हूं और आप भी हमें इसको अच्छे से पोच लेंगे और 20 मिनिट्स के लिए मैंने रखादा 20 या 10 मिनिट्स के लिए आप रख सकते आपको जितना टाइम आपके पास यूदना और अच्छे से वाइब कर लेंगे आप आप देख सकत इफेक्ट दिखाई देंगे और सिंपल रेमडी यह घर में भी हमको इतने सारे प्रोड़क रहते हैं और हम मार्केट से इतने महेंगे महेंगे प्रोड़क लाके लगाते रहते हैं इससे अच्छा है नाच्रल जो भी प्रोड़क अपने पास ही उससे ही हमारा स्कीन जो अच्छा है